गुरतेज बठिंडा पंजाब से काफी दोस्त मुझे जानते हैं और कुछ दोस्त पहली बार जुड़े होंगे, उनका भी आज इस मीटिंग में वेलकम करता हूं। तो अपनी बात रखने से पहले मैं सबसे पहले थैंक्स करना चाहूंगा मेरे जो स्पॉन्सर हैं मिस्टर तापस विश्वास जी फ्रॉम कोलकाता, क्योंकि नेटवर्क इंडस्ट्री में किसी भी कंपनी में जब हम साइन होते हैं, हमें उसके बारे में नॉलेज नहीं होती, ज्ञान नहीं होता, तो कोई ना कोई शख्स होता है जो हमें उसके बारे में जानकारी देता है। तो जिन्होंने मेरे को जानकारी दी थी, मेरे को बताया था, वो कलकत्ता से हैं। मेरे जो स्पॉन्सर हैं उनका नाम है तापस विश्वास। सबसे पहले उनका मैं थैंक्स करना चाहूंगा। और उसके बाद डॉक्टर सुब्रतो दत्ता जी, उनका मैं स्पेशली थैंक्स करना चाहूंगा। और मेरी लवली टीम जो मुझे बहुत प्यार करती है, आप सभी जो इतना सुबह सुबह लगभग 910 लोग अभी जुड़ चुके हैं सुनने के लिए, आप बेताब थे। और मैंने एक चीज और नोट की कि जैसे ही आठ सात बजकर नौ मिनट हुए, उस एक मिनट में बहुत सारे साथी जुड़े। उसका रीजन क्या है कि सबको ये लगता है कि जो चीफ गेस्ट आएगा कोई भी, वो सात बजकर दस मिनट पे आएगा, तो हम राइट दस मिनट पे ही जुड़ेंगे। माय डियर फ्रेंड, जहां पे आपको मैं एक बात बताना चाहता हूं कि होस्टिंग भी एक बहुत बड़ी कला है। आपको भी होस्टिंग करने का मौका मिलेगा जूम के ऊपर, स्टेज के ऊपर। तो जब आपको मौका मिलेगा, अगर आप होस्टिंग नहीं सुनेंगे, होस्ट को नहीं सुनेंगे, तो आपको बात औड़ने वाली नहीं है। तो आगे से ध्यान रखिए कि आप राइट सात बजे ही जुड़िए ताकि आप होस्टिंग करना अच्छे तरीके से सीख पाए, राइट। तो आज का जो हमारा सेशन है, मैं दो तीन टॉपिक के ऊपर आपसे बात करने वाला हूं। सबसे पहला जो टॉपिक है वो है सेल्फ डिपेंड। किसी भी काम में माय डियर फ्रेंड, अगर आप कामयाब होना चाहते हैं, बड़े लेवल पे जाना चाहते हैं, अपने नाम को एक ब्रांड बनाना चाहते हैं, जैसे कि मैं हमेशा बोलता हूं, हमारा जो नाम होता है हमारे माता पिता रखते हैं, लेकिन हमारे नाम को जो हम ब्रांड बनाते हैं हम खुद बनाते हैं। तो अगर आप अपने नाम को ब्रांड बनाना चाहते हैं तो आपको सेल्फ डिपेंड होना पड़ेगा। जैसे आज की डेट में आपने देखा होगा कि एवरी पर्सन एक बात बोलता है कि मेरी अपलाइन मेरी सपोर्ट करे, मेरी अपलाइन मेरी सपोर्ट नहीं करती। ऐसे क्वेश्चन आपको बहुत सारे सुनने में मिलेंगे। माय डियर फ्रेंड, सपोर्ट किन की की जाती है? पहले आप मार्केट में थोड़ा सा सर्वे कीजिए, किन की सपोर्ट की जाती है, क्या सपोर्ट करनी है, प्लान करना सीखना है आपने, बात करनी सीखनी है, राइट। आपने खुद सीखना है। सेल्फ डिपेंड जब आप हो जाएंगे, जैसे आपने एक पर्सन लेफ्ट में एक पर्सन राइट में साइन कर दिया, उसके बाद आप भी अपलाइन बन चुके हैं।
उन दोस्तों की आपने सपोर्ट करनी है। उसके बाद आप भी किसी के सीनियर बन चुके हैं। तो सेल्फ डिपेंड का मैं रोल आपको आज बताना चाहूंगा my dear friend. मैं पिछले लगभग तेईस साल कंप्लीट हो चुके हैं मुझे नेटवर्क इंडस्ट्री में, और तेईस साल पहले जब मैंने नेटवर्क इंडस्ट्री में पांव रखा, उससे पहले मैं क्या करता था, मैं शुरू से लेके आज तक अपनी लाइफ में सेल्फ डिपेंड रहा हूं और उसका परिणाम आज आपको बताऊंगा कि उसका बेनिफिट मुझे क्या मिला। सबसे पहले जब मैं स्टडी करता था, आठवीं क्लास पास करने के बाद मैंने स्टडी को छोड़ दिया। मैं अब ये नहीं आपको मैसेज देना चाहता कि आप स्टडी को छोड़ दीजिए, लेकिन मैं अपनी बात कर रहा हूं, क्योंकि हमारे घर के जो हालात थे वो ऐसे थे कि ना तो कोई हम कोर्स ही कर पाएंगे, ना ही किसी अच्छी जॉब पे लग पाएंगे, मैक्सिमम टेंथ तक पढ़ाएंगे या प्लस टू तक पढ़ाएंगे, इसके बाद कोई कोर्स वगैरह हम कर नहीं पाएंगे। तो मैंने सोचा कि हमें खुद का काम ही करना पड़ेगा, कोई ना हम खुद का काम सीख ले। तो my dear friend, मैंने इलेक्ट्रिशियन का काम सीखना स्टार्ट किया और मुझे आज भी याद है कि जो इलेक्ट्रिशियन की दुकान थी उस पर मैं अकेला खुद गया था पूछने के लिए कि मैं काम सीखना चाहता हूँ। और कोई साथी वॉइस मैसेज कर रहा है कि मेरी आवाज नहीं आ रही है, तो बताएं क्या आवाज आ रही है सर? Yes, thank you. तो मैं खुद ही गया था दुकान के ऊपर कि मैं काम सीखना चाहता हूं। पहली दुकान पे मुझे बोला गया कि आपकी एज अभी छोटी है, हम नहीं रखेंगे। और नेक्स्ट दुकान पे गया तो उन्होंने बोला ठीक है आप आइए, नो इशू। तो सेल्फ डिपेंड की स्टोरी यहां से स्टार्ट होती है। मेरे पिताजी को नहीं पता था कि मेरी दुकान कहाँ पे है, कहाँ पे मैं काम सीखने गया हूँ। और काम सीखा, और काम सीखने के बाद जब बारी आती है कि मैं दुकान करूं, तो मुझे ये लगा कि यार इस काम में कोई इतना बड़ा फायदा नहीं होगा, इलेक्ट्रिशियन के काम में कोई ऐसा काम ढूंढूं कि जो हमारा लहरागागा मंडी पड़ता है वहां पे कोई दुकान ना हो, जो कोई ऐसा काम ना करता हो। दोबारा आपको बताना चाहूंगा, ध्यान से सुनिएगा, ये बहुत बड़ी बात है। उस टाइम पे मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी कि मैं ऐसा काम करना चाहता हूं जो हमारी मंडी थी वो थी लहरागागा डिस्ट्रिक्ट संगरूर में, कि हमारी मंडी में कोई ऐसा काम जो कोई ना करता हो, वो काम ऐसा हो कि जो वो काम करवाने के लिए लोग बाहर जाते हो। तो मुझे पता चला कि जो हम गाड़ी का सेल्फ मारते हैं उसमें एक आर्मेचर होता है, उसको ठीक कराने के लिए लोग 20 किलोमीटर 30 किलोमीटर पड़ता था हमारे लहरागागा से संगरूर, वहां जाते हैं। तो पहले तो ये काम ढूंढना बहुत मुश्किल होता है my dear friend, कि जो हमारे शहर में कोई करता ना हो वो कौन सा काम है कि जो हम सीख पाए। तो वो भी मैं खुद ही गया संगरूर ढूंढने के लिए कि मैं काम सीखना चाहता हूं। तो काम सीखा। उसके बाद बारी फिर आती है कि दुकान डालनी है। मैंने अपने फादर साहब से बोला कि मैं दुकान करना चाहता हूं, तो फादर साहब ने बोला कि आप बच्चे हैं अभी, अभी दुकान मत कीजिए, आप खेलिए कूदिए छोड़िए आप।
तो मैंने अपने गांव में ही कुछ काम करके, इलेक्ट्रिशियन का काम करके, क्यों उसके लिए तो पेचकस चाहिए कि प्लास चाहिए, काम करके तो मैंने माय डियर फ्रेंड कुछ पैसा कमा के खुद ही दुकान की, खुद के पैसे से। तो इसीलिए आपको बोलना चाहता हूं कि सेल्फ डिपेंड होना बहुत ज्यादा जरूरी है, राइट। तो दुकान करने के बाद काम करना स्टार्ट किया, काम अच्छा चला, बहुत मेहनत की, कई की रात तक मैं सोता नहीं था, इतना काम होता था मेरे पास। तो किसी इंसान ने मुझे बोला कि हमारे शहर में आज एक मीटिंग हो रही है, एक यूएसए की कंपनी है, वो एजेंट बनाती है, आप उस पर आ सकते हैं अगर आपको इंटरेस्ट है पैसा कमाने में। तो जो पॉजिटिव लोग होते हैं वो हमेशा पॉजिटिव रहते हैं। मैं वो दो साथी लेके अपने साथ लेके चला गया और तो वहां पे दो साल काम किया और दो साल में मात्र दो सौ नौ रुपए का एक ही पे, पे आउट आया था। कई साथी आज की डेट में नए जुड़े होंगे, वो पे आउट सुनते हैं किसी का बीस लाख का, तीस लाख का, पचास लाख का भी पे आउट आ रहा है, हमें क्यों नहीं आ रहा? माय डियर फ्रेंड, टाइम लगता है सीखने में। तो मेरे को पहले दो साल में दो सौ नौ आए थे, लेकिन आज की डेट में जहां पे तो पैसा कमाने की स्पीड बहुत है, जहां पे नए लोग भी एक एक लाख दो दो लाख रुपए मंथली पहले साल में कमाना स्टार्ट कर देते हैं, और एक लाख रुपए एक मंथ का पहले साल में बहुत अच्छी इनकम है, क्योंकि सीखना तो पड़ता है, एक्सपीरियंस का फर्क तो पड़ेगा ही पड़ेगा। तो टिके रहिए आप। तो काम करना स्टार्ट किया, पहले साल में मात्र दो सौ नौ का मेरे को पे आउट आया, और दो सौ नौ रुपए आने के बाद एक लेग चल गई मेरी, दूसरी लेग चली नहीं थी, तो इसलिए मेहनत तो मैंने खूब की। उसके बाद मैंने उस काम को छोड़ दिया। काम को छोड़ने के बाद मेरी जो दुकान थी उसको भी मैंने छोड़ दिया। छोड़ने के बाद फिर मैंने सोचा कि मैं कोई जॉब करता हूं, तो चंडीगढ़ में एसटीडी पे जॉब की, वो एसटीडी भी मैंने खुद ही ढूंढी, खुद ही ढूंढी मैंने जाके पता किया मेरे दोस्तों से, पता चला कि वहां पे एक पीजी है, पेइंग गेस्ट, वहां पे लड़के रहते हैं, एक एसटीडी है, और आपका काम होगा कि वो लड़के जहाँ पे रहते हैं उनको बुलाना है, अगर किसी का घर से कॉल आता है तो उनको इनवाइट करना है, अपने फोन के ऊपर बुलाना है। तो वो एसटीडी भी मैंने खुद ही ढूंढी, वहां पे मैंने जॉब की। और वहां पे जॉब करने के बाद फिर बत्तीस सेक्टर इमरजेंसी हॉस्पिटल है, वहां पे मैंने जॉब की एज ए मैनेजर, और वो भी मैंने खुद ही ढूंढा। और उसके बाद केबल नेटवर्क का काम किया मैंने अपने गांव में आकर, क्योंकि वो मैस बंद हो चुकी थी, और वो बंद होने के बाद केबल नेटवर्क का काम, और वो भी मैंने खुद ही डिसाइड किया ये मैं काम करूंगा। तो सेल्फ डिपेंड होइए, इसका लास्ट में देखिएगा आपको मजा आने वाला है कि सेल्फ डिपेंड होने से होता क्या है। इसके बाद दोबारा फिर मैं नेटवर्क इंडस्ट्री में एंटर हो जाता हूं और चोरी से होता हूं, क्योंकि आज भी अगर हम मार्केट में बात करेंगे नेटवर्क को लेके तो लोगों के मन में गलत धारणाएं बनी हुई हैं। हमारे घर में हमें बोला जाएगा कि नेटवर्क इंडस्ट्री में निकालने के लिए कुछ नहीं है। माय डियर फ्रेंड, ये इंडस्ट्री वर्ल्ड में सबसे ज्यादा करोड़पति बनाने वाली इंडस्ट्री है।
तो नेटवर्क इंडस्ट्री में एंटर हुआ और घर से चोरी से मैंने अपने पिताजी को नहीं बताया, अपनी माता को नहीं बताया कि मैं किसी नेटवर्क इंडस्ट्री में दोबारा से काम स्टार्ट करने जा रहा हूँ। तो वहां पे काम किया पांच साल my dear friend काम किया। वहां पे भी सेल्फ डिपेंडेंट ही मैंने काम किया, खुद ही प्लान करना, ठीक, किसी के ऊपर डिपेंड नहीं हुआ मैं आज तक। पांच साल वहां पे मैंने काम किया और पांच साल काम करने के बाद वहां पे कोई इश्यू आता है, अच्छी इनकम थी तो उस कंपनी को मुझे छोड़ना पड़ जाता है। तो चलते चलते देखो, एक बात आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप जिंदगी में बहुत बड़े लेवल पे जाना चाहते हैं, आपको चार से पांच बार बुरी तरह फेल होना पड़ेगा। जब आप फेल होते हैं तो आप अपनी हिम्मत को टूटने मत दीजिए, अपनी हिम्मत को बना के रखिए उस टाइम पे। ऐसा कोई इंसान नहीं है कि जिसने कोई पहला काम किया और पहले ही काम ने काम करने से उसने कीर्तिमान रच दिया, रच दिया हो बहुत बड़ा। कुछ ना कुछ तो उसको फेलियर मिला होगा। फेलियर आपको सिखाने के लिए आता है, आपको मजबूत बनाने के लिए आता है। और ढीले ढाले लोग कभी बड़ा काम नहीं करते। एक्साइटेड रह के काम करिए, आपकी कामयाबी में बहुत बड़ा रोल अदा करेगी आपकी एक्साइटमेंट। तो इसलिए क्या बोल रहा हूं आपको बार बार, सेल्फ डिपेंड होइए। तो ऐसे चलती रही जिंदगी my dear friend. और आज से पांच साल पहले लगभग, हाँ पांच साल होने वाले हैं, तो मैं renatus wellness प्राइवेट लिमिटेड में एंटर होता हूं। और यहाँ पे इस कंपनी को भी मैंने खुद ढूंढा। और यही बड़ी बात बताना चाहता हूं, यहाँ पे कोई बताने के लिए नहीं आया था, मैंने खुद ढूंढा इसको। कैसे? मैं सब्जी मंडी में सब्जी ले रहा था मेरी मैडम के साथ, वहां पे एक शख्स आता है, वो नेटवर्क इंडस्ट्री में काम करता था। मैंने उसको बोला यार मैं फ्री हूँ और मैं किसी अच्छी कंपनी में काम करना चाहता हूँ, अगर आपके पास कोई अच्छा प्लान आए तो मुझे बताना। तो उसने बोला कि यार मैंने नेटवर्क इंडस्ट्री में काम करना छोड़ दिया, मैं प्रॉपर्टी का काम कर चुका हूँ, मैं उसी काम में बिजी हूँ, लेकिन मेरे पास एक प्लान आया था, बोला renatus वेलनेस का, मैं तो काम नहीं करूंगा। पहले तो आप सोच के देखिए, जहां पे आपको कोई बंदा बता रहा हो, आपको कोई इंसान कंपनी के बारे में बता रहा हो और वो बोले मैं तो नहीं करूंगा, क्या आप करेंगे? आपका जो आवाज आएगी आपकी ना, आप नो में बोलेंगे। यहाँ पे तो जो, जो लोग बोलते हैं कि मैं कर रहा हूं जरा मेरे साथ करिए, तब भी नो बोलते हैं। और मुझे क्या बोला गया था कि मैं तो नहीं करूंगा, अगर आपका इंटरेस्ट आप देख लीजिए। तो मैंने नेट पे सर्च किया, सर्च करने के बाद मैंने इस कंपनी के बारे में टोटल बायोडाटा चेक किया, देखा भी क्या है कि कैसा प्लान है, पूरी जानकारी इकट्ठी करने के बाद तो मैंने बड़ी मुश्किल से एक मंथ लगा था मुझे, वन मंथ ढूंढने के लिए। क्या ढूंढने के लिए? कि मैं साइन किसके साथ हूं।
किसके साथ सहना हूं मैं? और मैंने मार्केट में कॉल की, क्योंकि नेट के ऊपर देख के, यूट्यूब के ऊपर देख के मुझे थोड़ा सा पता चल चुका था, क्योंकि एक्सपीरियंस पहले क्या था कि प्रोडक्ट अच्छा है, प्लान अच्छा है। दस लोगों की आईडी मैंने फोन के ऊपर निकाली, फोन के ऊपर ही दस। और वो लोग मुझे क्या बोल रहे हैं कि सर प्रोडक्ट दीजिए, मैं बोल रहा हूँ हाँ आएगा प्रोडक्ट, मंगा रहा हूँ मंगा रहा हूँ, अभी मेरे को मेरा स्पॉन्सर नहीं मिल रहा, मैं किसके साथ सहना हूँ। तो उसके बाद तब सर के साथ मेरा संपर्क होता है, मेरी आईडी लग जाती है। और आईडी लगने के बाद वो कलकत्ता से हैं, मैं बठिंडा से हूँ, मैं काम स्टार्ट कर देता हूँ। शुरुआत में चैलेंज बहुत आए, पंद्रह पंद्रह डे हमारी कंपनी का प्रोडक्ट नहीं आता था। शुरुआत में सर्विस को लेके बहुत ज्यादा चैलेंज थे, राइट। और खुद का प्लान मैंने खुद ही किया, खुद की मीटिंग मुझे याद है कि पंद्रह लोगों की मीटिंग, पहली मीटिंग थी जो मैंने वो खुद ही की अपने दम पे। तो सेल्फ डिपेंड होने का बेनिफिट क्या होता है कि आपकी एक्साइटमेंट बहुत बढ़ जाती है जब आप सेल्फ डिपेंड हो जाते हैं। चैलेंज बहुत थे शुरुआत में, क्योंकि ना कोई पे आउट दिखाने वाला था, ना कोई आके सपोर्ट करने वाला था, ना कोई मीटिंग देने वाला था, है ना। जैसे लेग लुक का सिस्टम होता, ना कोई लेग देने वाला था। दोनों ही लेग मैंने अपने दम पे बिल्ड की है। कितनी बड़ी बात है my dear friend. आज की डेट में मैं देख रहा हूं पूरे इंडिया में बहुत बड़ा एक चैलेंज है। कोई बोलता है मेरे सीनियर ने वो नहीं किया, कोई बोलता है मेरे सीनियर ने ये नहीं किया, ये नहीं हुआ, वैसा नहीं हुआ, वैसा नहीं हुआ। मैं बोलता हूं यार कोई कुछ ना करे, ये बोलिए हम करेंगे, हो गया काम। कितना बड़ा काम है। क्यों क्यों अपाहज होके आप डिपेंड होते हैं किसी के ऊपर? अपाहज होता है ना जो पर्सन, वो डिपेंड होता है, यार मेरी कोई सपोर्ट नहीं कर रहा। आप बिल्कुल परफेक्ट हैं, आप अपने सीनियर से बैठ के सीखिए इस काम को करना कैसे है। मीटिंग सेमिनार के लिए टाइम ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। प्लान व्लान तो खुद ही आप कर जाइए, कर जाइए। लोगों की कमी नहीं है मार्केट में। 140 करोड़ की आबादी है, 140 करोड़ की आबादी है my dear friend, कमी नहीं है। सिर्फ आपको थोड़ा सा इस काम को करना सीखना है। जब सीख जाएंगे तो आपको दुनिया की कोई ताकत कामयाब होने से नहीं रोक सकती। तो आज की डेट में सेल्फ डिपेंड होने का बेनिफिट क्या है, मैं थोड़ा सा बताना चाहूंगा। और भी काफी चीजें जो आपको बताना चाहूंगा मैं। जो मेरी जिंदगी का पहला मकान था वो मैंने खुद ही डाला, खुद बनाया मैंने, राइट। आज की डेट में मैं बोल सकता हूं कि जो मेरे पास है, जो मैंने कामयाब हुआ हूं, तो इसमें मेरा खुद का बहुत बड़ा रोल है।
अपने दम पे कामयाब हुआ। और इसमें अगर मैं किसी को बोलना चाहूंगा जिन्होंने मेरी सपोर्ट की है, एक है मेरे मदर, बहुत उन्होंने मेरी सपोर्ट की है। क्या सपोर्ट की है? उन्होंने कभी ये नहीं बोला कि बेटा तू ये नहीं कर सकता, ऐसा कभी नहीं उन्होंने बोला। आज मेरी मैडम है, वो मेरी सपोर्ट सपोर्ट करती है, मेरे पिताजी ने मेरी सपोर्ट की है, राइट। लेकिन मैं डिपेंड नहीं हुआ। जैसे देखो, मदर फादर सबकी सपोर्ट करते हैं, भाई बहन सबकी सपोर्ट करते हैं, लेकिन कई बार हम डिपेंड हो जाते हैं। डिपेंड नहीं होना। आज की डेट में 64 लाख रुपए का सिंगल पेआउट मैं renatus wellness से ले चुका हूं, चौंसठ लाख रुपए। कभी मैं 2000 रुपए के ऊपर एसटीडी के ऊपर जॉब करता था। साइकिल के ऊपर मैंने काम स्टार्ट किया था my dear friend. आज की डेट में मेरे पास फॉर्चूनर भी है और मेरी मैडम को मैंने होंडा अमेज गिफ्ट की है और 21 लाख का हायाबुसा है, हार्ले है। आप सोचिए, ग्रीन सिटी एक ऐसी कॉलोनी है, मैं एक बात आपको बताना चाहूंगा कि ग्रीन सिटी जहां पे मैं अभी रह रहा हूं, हमारे 200 किलोमीटर के एरिया में ऐसी कॉलोनी नहीं है। 200 किलोमीटर के एरिया में मैं चैलेंज करके बोल सकता हूँ, ऐसी कॉलोनी नहीं है जैसी कॉलोनी ये है। यहाँ पे फोर्टी फाइव थाउजेंड का रेट है एक गज का। यहाँ पे भी मैं रह रहा हूँ, अपने दम पे मकान बनाया जहाँ पे मैंने। और बहुत सारे रिकॉर्ड हम पैदा कर चुके हैं। टीजीएस की आपको थोड़ा सा बात बताना चाहूंगा कि क्या क्या रिकॉर्ड हमने पैदा किए हैं। पहला पॉइंट, renatus Wellness में एक ही एमराल्ड है जिसका नाम है Gurtej Singh। एमराल्ड का स्ट्रक्चर थोड़ा सा आप ड्राइंग कीजिए अपने उसके ऊपर, पेपर के ऊपर, फ्री होने के बाद हमारा प्लान देखिए कि एमराल्ड बनने के लिए क्या करना पड़ता है। आपका कॉन्फिडेंस लेवल सातवें आसमान पे होना चाहिए कि आप टीजीएस के साथ जुड़े हैं। टीजीएस कोई छोटा मोटा ब्रांड नहीं है आज की डेट में। एमराल्ड बनने के लिए दो फाउंडर इलिट बनाने पड़ते हैं डायरेक्ट, राइट, और दो फाउंडर इलिट के नीचे चार रीजनल इलिट बनाने पड़ते हैं उसी वीक में, और चार रीजनल इलिट के नीचे आठ सीनियर इलिट बना, बनाने पड़ते हैं, आठ सीनियर इलिट के नीचे सोलह इलिट बनाने पड़ते हैं, सोलह इलिट के नीचे बत्तीस रीजनल एग्जीक्यूटिव बनाने पड़ते हैं उसी वीक में, और बत्तीस रीजनल एग्जीक्यूटिव के नीचे सिक्सटी फोर एग्जीक्यूटिव बनाने पड़ते हैं। एक रीजनल के नीचे दो एग्जीक्यूटिव होने चाहिए, एक लेफ्ट में एक राइट में, ये टेबल भरना पड़ता है। सिक्सटी फोर एग्जीक्यूटिव के नीचे एक सौ अट्ठाईस फाइव हंड्रेड बनाने पड़ते हैं, और एक सौ अट्ठाईस फाइव हंड्रेड के नीचे दो सौ छप्पन एसोसिएट बनाने पड़ते हैं my dear friend. और अगर एक एसोसिएट मिस हो जाएगा तो एक फाइव हंड्रेड नहीं बनेगा।
और एक फाइव हंड्रेड नहीं बनेगा तो ऊपर एक एग्जीक्यूटिव नहीं बनेगा, और एक एग्जीक्यूटिव नहीं बनेगा फिर एक ऊपर रीजनल एग्जीक्यूटिव नहीं बनेगा। जब रीजनल एग्जीक्यूटिव नहीं बनेगा उसके ऊपर एक इलिट एग्जीक्यूटिव नहीं बनेगा। जब इलिट एग्जीक्यूटिव नहीं बनेगा तब उसके ऊपर एक सीनियर इलिट नहीं बनेगा। जब सीनियर इलिट नहीं बनेगा उसके ऊपर एक रीजनल इलिट नहीं बनेगा, फिर उसके ऊपर एक फाउंडर नहीं बनेगा और गुरतेज सिंह फिर अमराल्ड नहीं बनेगा। आप सोचिए कि कहां तक ब्रेन को चलाना पड़ता है, ये आसान काम नहीं है, राइट। अमराल्ड, अमराल्ड की बात कर रहा हूं मैं, लेकिन नेटवर्क इंडस्ट्री में कुछ भी किया जा सकता है अगर आप अपने ब्रेन को वहां तक अपडेट कर लेंगे। जब मैं अमराल्ड बना था तब मेरा जो पेआउट था वो 64 लाख रुपए था उस मंथ का। ये सेल्फ डिपेंड होकर किया मैंने, राइट। आप अपने आप को कहां तक भी लेके जा सकते हैं, कितनी भी ऊंचाइयों को छू सकते हैं, कोई आपकी सीमा नहीं है। ये जो सीमा बनाई है हमने ना, पांच हजार चाहिए, दस हजार चाहिए, बीस हजार चाहिए, तीस हजार चाहिए, पचास हजार चाहिए, ये खुद ने सीमा बनाई है हमें हमने। और हम पैसा कमाना चाहते हैं, पैसा कमाना चाहते हैं, लेकिन उसके लिए अपडेट नहीं करना चाहते। एक बार एक स्टोरी के द्वारा आपको बताना चाहूंगा। हुआ क्या कि एक पर्सन जॉब करता था और वो अपने बॉस के पास जाता है कि सर आप मेरी सैलरी बढ़ा दीजिए। तो बॉस ने बोला कि आपकी सैलरी आज से ढाई लाख रुपए कर देते हैं, आप जो मैनेजर है हमारे, है ना, वो छुट्टी पे छुट्टी कर रहे हैं जहां से, आप उस चेयर पे जाके बैठ जाइए। तो उस शख्स ने बोला सर मैं मैनेजर नहीं बन सकता, मैं तो दस हजार कमाता हूं, आप एकदम ढाई लाख बोल रहे हैं, मैं मैनेजर कैसे बन सकता हूं? तो शख्स ने बोला कि आप पांच लाख भी आप मेरे से मांगेंगे मैं आपको दूंगा, लेकिन अपनी क्वालिटी, अपनी काबिलियत को वहां तक लेके जाइए। आप दस लाख बोलेंगे वो मैं देने के लिए तैयार हूं, आप दस हजार कमाने के लायक हैं, इसलिए मैं दस हजार ही देता हूं आपको। तो my dear friend, जितना भी आप अपने आप को अपग्रेड कर लेंगे उतना ही आप ज्यादा पैसा कमा सकते हैं, राइट। तो जैसे मैं बोल रहा था कि आज की डेट में बहुत बड़े बड़े रिकॉर्ड हैं हम, हमारे बनाए हुए। जैसे स्पेशल मैं thanks करना चाहूंगा जहां पे एक और शख्स मिस्टर सूरज शर्मा जी, बहुत साथ देते हैं टीजीएस में, वो जो हमारे ट्रेनर हैं। अभी हमने एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड बनाया, पचपन सौ की टिकट लगा के पंद्रह सौ चौंतीस लोगों का, कि जो हमने कीर्तिमान रच दिया रामनगर उत्तराखंड में। आज तक किसी कंपनी ने पचपन सौ रुपए की टिकट लगा के।
पंद्रह सौ चौंतीस लोगों का पूरे इंडिया में टू नाइट थ्री डे का प्रोग्राम नहीं किया, ये रिकॉर्ड है। सिक्सटी फोर लाख रुपए का हाईएस्ट पे आउट, ये भी एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड है। पूरे इंडिया में एक ही एमराल्ड, ये भी एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड है। और निकालेंगे अभी, राइट। तो ये जो रिकॉर्ड है ना, ये अपने ब्रेन में आप फिट करके चलिए कि आप टीजीएस के साथ हैं। बोलने के लिए देखिए कोई कुछ भी बोल सकता है, बोलने के लिए मेरे पास बहुत सारी बातें आ जाती हैं, उसने ये बोल दिया, ये बोल दिया, वो बोल दिया, ऐसा बोल दिया। टेंशन मत लीजिए, हम नंबर वन हैं, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, हमारा कोई नंबर ही नहीं है, हम नंबरों की गेम से बाहर हैं, राइट। ध्यान में रखिए इस बात को। और एक हमने बठिंडा में बहुत बड़ा प्रोग्राम किया था, उसका कई किए हैं, एक नहीं किया, कई किए हैं। नेट पे आप यूट्यूब पे जाके मेरे पे चेक कर सकते हैं, बहुत बड़ा रिकॉर्ड है। और अभी आपको क्या करना है उसके ऊपर आते हैं। अभी आपको रिकॉर्ड बनाने के लिए क्या करना है, अभी हमारे मेगा शो होने स्टार्ट हो चुके हैं और 20 अगस्त हमारा जो मेगा शो, पहला मेगा शो होने जा रहा है, वो होने जा रहा है जींद में। तो अगर आपके 200-250 किलोमीटर के एरिया में पर्सन है तो वहां पे मेगा शो में लेके आइए। और आज हमारी क्लोजिंग है, टारगेट लीजिए, क्योंकि जो दोस्त आज डायरेक्टर थाउजेंड बनेंगे उनको जींद में सम्मानित किया जाएगा, जो जींद में आएंगे। और आप चेक कीजिए, आप डायरेक्टर थाउजेंड बन के दिल्ली में, लखनऊ में, पटना में, नागपुर में, है ना, कहाँ पे आप सम्मानित होना चाहते हैं, जहां जहां हमारे प्रोग्राम हो रहे हैं, आप कहाँ पे आएंगे सम्मानित होने के लिए। बहुत ही वंडरफुल होंगे जो हमारे मेगा शो होंगे, राइट। और ये कैसे चलते रहेंगे, जैसे अभी जींद में करेंगे हम मेगा शो, जो डायरेक्टर थाउजेंड जींद में आएंगे उनको वहां पे सम्मानित करेंगे, और जो रह जाएंगे, मान के चलो जो रह जाएंगे कि हम बांटना चाहते हैं, उनको कहाँ पे सम्मानित करने का मौका मिलेगा, फिर फिर दिल्ली में। तो जब तक डायरेक्टर थाउजेंड जितने भी बनेंगे उनको फिर दिल्ली में सम्मानित किया जाएगा जो न्यू होंगे। फिर लुधियाना, जैसे पंजाब, पंजाब हो गया, हिमाचल हो गया, ठीक है ना, राजस्थान हो गया, जो जहां के डायरेक्टर थाउजेंड होंगे उनको कहां पे हम सम्मानित करेंगे, एंड जम्मू एंड कश्मीर हो गया, लुधियाना, पंजाब। तो आप टारगेट लीजिए कि आप कहां पे सम्मानित होना चाहते हैं। जैसे जो बिहार के पटना के जितने भी डायरेक्टर थाउजेंड होंगे उनको कहाँ पे सम्मानित करेंगे? बिहार पटना में, जो बिहार के डायरेक्टर थाउजेंड होंगे। और जो एग्जिक अपना यूपी के डायरेक्टर थाउजेंड होंगे कहाँ पे सम्मानित करेंगे? लखनऊ में। ऐसे तो आप देखिए कि कहां कहां मेगा शो होने वाले हैं और कहां पे आप आके सम्मानित होने वाले हैं। टारगेट लेके काम कीजिए माय डियर फ्रेंड, जिद्दी बनकर काम कीजिए। टारगेट का बहुत बड़ा रोल होता है नेटवर्क इंडस्ट्री में अगर आप कामयाब होना चाहते हैं। छोटे छोटे टारगेट, छोटे छोटे टारगेट आपको बहुत ऊंचाइयों पे ले जाते हैं। बहुत बार हम क्या करते हैं अपनी लाइफ में टारगेट नहीं लेते। अगर टारगेट नहीं लेंगे तो आप काम करते जाएंगे, मंजिल तक नहीं पहुंचेंगे। कामयाबी, कामयाब होने के लिए आपको टारगेट लेना पड़ेगा। और इस बार एक और बहुत बड़ी खुशखबरी आपके लिए, इस बार का हमारा जो रिट्रीट है वो मात्र 2500 सीसी, 2500 सीसी 2 मंथ में कंप्लीट करके आप आ सकते हैं रिट्रीट पे। और इसके बाद हमारा जो रिट्रीट होगा वो 3 मंथ का ही रहेगा, जैसे पहले होता था 2 डे 1 नाइट का, 3 मंथ में 3000 सीसी। और इस बार 2 मंथ में कितना करना है, मात्र 5000 सीसी आप कंप्लीट करके रिट्रीट क्वालिफाई कर सकते हैं। आप टारगेट लीजिए, राइट। और दो ही टारगेट है आपके पास, डायरेक्टर 1000 आप निकल जाएंगे तो आपका ऑटोमेटिक हो गया रिट्रीट तो, क्योंकि अगर आप एक हफ्ते में 1000 सीसी करेंगे तो 1500 तो ऑटोमेटिक हो जाएगा, उसके लिए तो सोचने की जरूरत नहीं है, राइट। तो ये टारगेट पूरा कैसे होगा? नंबर 1, सबसे पहले आपने अपनी आईडी को 16% पे लेके जाना है। नंबर 1, पहला काम जो आपने करना है, 16% पे अपनी आईडी को अपग्रेड करना है। और आपके पास प्रोडक्ट अवेलेबल होना चाहिए। जब भी आप मार्केट में जाते हैं आपके पास प्रोडक्ट अवेलेबल होना चाहिए। कम से कम 15 से 20 हजार का प्रोडक्ट आपके पास अवेलेबल होना चाहिए। अभी तो हमारे बहुत ही वंडरफुल प्रोडक्ट आ चुके हैं, जैसे इमोजेंथ 40 सीसी है सर। इमोजेंथ के रिजल्ट देखिए आप थोड़ा सा, कितने बड़े रिजल्ट हैं उसके। आप खुद यूज कीजिए उसको, एक मंथ यूज करके देखिए, फिर आपको पता चलेगा कि इमोजेंथ है क्या। बहुत ही वंडरफुल रिजल्ट है उसके। और मैं ज्यादातर रिजल्ट की बात करता ही नहीं हूं, क्योंकि फूड सप्लीमेंट हमें हेल्दी रहने के लिए यूज करना चाहिए। पहले आप यूज कीजिए। अगर आप बड़ा काम करना चाहते हैं, आज ही आप इमोजेंथ का ऑर्डर डालिए, पहले खुद यूज कीजिए। जब आप 15 डे यूज लगातार करेंगे ना, फिर आपको पता चलेगा कि कितना वंडरफुल उसका रिजल्ट है। प्रोटीन पाउडर, कितने फ्लेवर के हमारे पास प्रोटीन पाउडर आ चुके हैं। हमारा पेस्ट, ये प्रोडक्ट आपके पास कम से कम 15 से 20 हजार रुपए का आपके पास स्टॉक अवेलेबल होना चाहिए। जब भी मार्केट में जाएं, अगर सामने वाला बंदा सहन होता है तो भी ठीक है, सहन नहीं होता कम से कम उसको कस्टमर तो बना के आए।
रोटेशन करना होता है प्रोडक्ट को, राइट। और अवेलेबल रखना होता है पंद्रह से बीस हजार रुपए का स्टॉक। और अपना जो प्लान है वो खुद करना सीखिए। जितना जल्दी सीख जाएंगे उतना जल्दी आप ग्रोथ कर पाएंगे। और एक आपके पास प्रोडक्ट फाइल है हमारी, वो आपके पास अवेलेबल होनी चाहिए। एक अच्छी लेटर पैड आपके पास होनी चाहिए। पहले आपने ये टूल्स पूरे करने हैं। टूल पूरे करने के बाद जब आपने टारगेट ले लिया तो आपने नॉलेज गेन करनी है। नॉलेज गेन करने के बाद फिर एक्शन करना है, ठीक। जो आपने टारगेट लिया उसका क्या करना है, एक्शन करना है। और राइट एक्शन जब आप करेंगे उसके बाद आपको एक अच्छा रिजल्ट आपको मिलने वाला है। और बैठ के सोचिए कि आप क्यों आए हैं नेटवर्क इंडस्ट्री में, क्यों आए हैं renatus wellness में, क्या आपका ड्रीम है, कहाँ पहुंचना चाहते हैं, कितना पैसा कमाना चाहते हैं, कौन सा रैंक कब आप अचीव करना चाहते हैं। ये बैठ के प्लानिंग कीजिए खुद के साथ, अपने सीनियर के साथ बैठिए कि सर मैं डायरेक्टर थाउजेंड बनना चाहता हूं, इसके लिए क्या-क्या काम मुझे करने पड़ेंगे। तो my dear friend, target लीजिए, विदाउट टारगेट आप कहीं पे पहुंचने वाले नहीं है। और लिखती रूप में लिखिए कि आपका टारगेट कौन सा है, कहाँ पहुंचना चाहते हैं, कितने टाइम में पहुंचना चाहते हैं। नहीं तो आप काम करते जाएंगे। होता क्या है कि मान चलो मैं ऐसे भी लोगों को जानता हूं जिनकी सौ सौ लोगों की टीम है, लेकिन उनका खुद का कोई टारगेट नहीं है, उनकी टीम का कोई टारगेट नहीं है। और सौ लोग अगर एक हफ्ते में सौ सौ सीसी भी करें तो आप सोचिए कितना सीसी डल सकता है। अगर आप अपनी टीम को टारगेट देंगे तभी वो टारगेट अचीव करेगी, अगर आप अपनी टीम को टारगेट ही नहीं देंगे तो अचीव क्या करेगी। जैसे अभी हमारा एजेंडा एक ही चल रहा है, इस क्वार्टर में यही चलता रहेगा, हजार करेंगे एक हजार, जहां जहां हमारा प्रोग्राम होता रहेगा, जितने डायरेक्टर थाउजेंड निकलते रहेंगे वहां वहां हम सम्मानित करते रहेंगे। एजेंडा क्या है, क्या आपको ऊपर से जानकारी मिलती है उसके ऊपर लग जाइए बस दबा के। आज ही लिस्ट बनाइए कि आपकी टीम में कितने डायरेक्टर थाउजेंड निकल सकते हैं, राइट, कहां कहां से निकल सकते हैं। लिस्ट बना के ओवर फोन उनसे बात करना स्टार्ट कीजिए। ये छोटे छोटे टारगेट लेता लेता my dear friend आज मैं बता नहीं सकता कि कैसी लाइफ है, खूब मस्त। पैसे को लेके टेंशन ही नहीं है, कोई टेंशन नहीं है। जैसे अभी आपको मालूम है कि अभी मेरा प्रोग्राम कहीं पे नहीं हुआ, घर पे बहुत सारे दोस्तों को बुलाता रहता हूं, क्योंकि हमने जो स्ट्रेटजी की थी हजार करेंगे एक हजार, है ना, मेगा शो को लेके, वो मेगा शो तो अभी होने स्टार्ट होंगे लगभग ढाई मंथ में। घर पे था, घर पे बुलाता था, टीमें आती रहती थी, घर पे प्लानिंग करके चली जाती थी।
लेकिन जो पे आउट है फिर भी वैसे का वैसा चल रहा है, किसी भी तरह की कोई उसमें चैलेंज नहीं है, फिर भी बहुत ही वंडरफुल पे आउट आ रहा है। देखिए, कल मैं मूवी देखने के लिए चला गया मैडम के साथ, मेरे के साथ, गदर टू। तो जब मैं पार्किंग में गाड़ी लगा रहा था तो पार्किंग में बहुत सारी गाड़ियां खड़ी थी और काफी भीड़ थी। तो मैंने बोला कि मेरी मैडम बोल रही है इनका तो बहुत अच्छा काम चल रहा है, इतनी गाड़ियां खड़ी हैं, अच्छे पैसे बनते होंगे इनको। मैं कहा हाँ अच्छे पैसे बनते हैं। मैंने अंदाजा लगाया, मैं इनको बनता होगा कम से कम डेढ़ लाख रुपए। बोली बस गाड़ियां तो इतनी खड़ी हैं, मैं तीस रुपए एक से लेते हैं बेचारे, एक टाइम में चालीस गाड़ियां खड़ जाती हूँ इनके यहाँ पे, इससे ज्यादा खड़ती नहीं है, दो बार तीन बार आके फुल हो जाता होगा, तो ये डेढ़ लाख रुपए कमाते होंगे, खर्चा भी है। बोली फिर हम तो डेढ़ लाख रुपए के दिन में भी कमा लेते हैं। मैं क्या ये मंथ का कमाते हैं। मैं उनको छोटा नहीं बोल रहा, मैं ये बताना चाहता हूं कि आप किस इंडस्ट्री में हैं, कितना बड़ा जहां पे काम हो सकता है, कितने बड़े ड्रीम जहां पे पूरे हो सकते हैं। अभी मैं एक मार्केट बना रहा हूं my dear friend, जो मेरी ड्रीम मार्केट है, उसमें सौ तो शोरूम बनेगा, सौ, सात एकड़ में पेट्रोल पंप भी होगा वहां पे, केएफसी भी होगा। एक मार्केट, मार्केट ही बना रहा हूं मैं, ये नहीं बोल रहा एक शोरूम परचेज कर रहा हूं। सौ शोरूम तो नीचे होगा, अगर डबल स्टोरी की बात करें तो दो सौ, दो सौ शोरूम होगा। आपको पता है कि आज की डेट में डबल स्टोर स्टोरी जो शोरूम है उसकी मार्केट वैल्यू क्या है, अगर बिल्कुल चंडीगढ़ रोड पे हम लेते हैं, राइट। और ये कहां से मिला सब कुछ? ये नेटवर्क इंडस्ट्री से मैंने अर्न किया ये सब कुछ। आज पैसे को लेके किसी तरह का मैटर नहीं है, राइट। और जितनी भी इनकम renatus वेलनेस से आती है ना, वो तो सेविंग में वैसी रहती है, और जो मैं खर्चा करता हूं जितना भी करूं उससे ज्यादा मेरे को रेंटल इनकम आ जाती है। तो दोस्त आप सोचिए कि जो शख्स आज से तेईस साल पहले साइकिल के ऊपर जिसने काम स्टार्ट किया था, उसकी जिंदगी आज की डेट में कैसी है। अगर आप टारगेट लेंगे, टिके रहेंगे, डटे रहेंगे, तो आपको भी कोई दुनिया की ताकत नहीं रोक सकती कामयाब होने से। लेकिन जिद्दी बनना पड़ेगा।
अपने अंदर जिद पैदा करनी पड़ेगी कि इस टारगेट को, इस डेट को मैं कंप्लीट करूंगा। छोटी छोटी चीजें आपको जो तंग करती हैं, मैं बताना चाहूंगा, जैसे जैसे कि टिकट, बहुत सारे साथी टिकट को लेकर बहुत टेंशन में रहते हैं। नेटवर्क इंडस्ट्री में कामयाब होने के लिए मैं एक आपको बात बताना चाहूंगा। Renatus Wellness में कामयाब होने के लिए जैसे हमारी जो मीटिंगें होती हैं, एक मीटिंग का जो टिकट होता है, जैसे अभी जो हमारा टिकट रखा गया जींद में, वो रखा गया ढाई सौ, क्योंकि बहुत ही वंडरफुल हम प्रोग्राम को करने जा रहे हैं, ढाई सौ रुपए। आप मेरे को एक बात बताइए कि ढाई, मैं ढाई सौ ही टिकट मानता हूं कि रखा गया, हर जगह पे ढाई सौ मान के चलता हूं, जबकि हम कहीं पचास में करते हैं, कहीं सौ में करते हैं, कहीं डेढ़ सौ में करते हैं, ढाई सौ भी मान के चलिए सर, एक पर्सन अपने डायरेक्ट कितने लोगों को, आप यहाँ कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं <clears throat> कि अब तक आपने कितने लोगों को डायरेक्ट टीम में नहीं, डायरेक्ट इनवाइट किया किसी मीटिंग पे टोटल। मैं अपनी अगर बात करूंगा तो मैक्सिमम मैंने आप अब तक सौ से ज्यादा लोगों को डायरेक्ट इनवाइट नहीं बिठा पाया, मैं सौ से ज्यादा नहीं बिठा पाया, मैक्सिमम पचास लोगों को मैं अमराल्ड बन चुका हूं सर। पचास लोगों को मैंने मीटिंग दिखाई होगी मैक्सिमम, राइट। किसी का सौ का टिकट, किसी का दो सौ का, किसी का कितने का। अब देखिए कितने दोस्त लिख रहे हैं, तेईस लोगों को, पंद्रह लोगों को, पच्चीस लोगों को, दस लोगों को। मैं पचास बोल रहा हूं, अपने खुद के अमराल्ड बन चुका हूं। लेकिन ये टिकट का बवाल इतना चलता है, इतना चलता है, इतना चलता है सर, टिकट लग रही है, ये लग रहा है, वो लग रहा है। आप थोड़ा कैलकुलेशन कीजिए अगर आप करोड़पति बनना चाहते हैं, जैसे सर ने लिखा तीस से चालीस, लिखिए कितने लोगों को, बीस भी अब तक आपने कितने, बीस कितने लोगों को डायरेक्ट आपने इनवाइट किया किसी मीटिंग में, अलग अलग मीटिंगों में टोटल कितने लोगों को आपने वहां पे टिकट जिसका पल्ले से लगाया, किसी ने दस, किसी ने बीस, किसी ने पैंतालीस, किसी ने तीस, किसी ने फिफ्टी, किसी ने थर्टी, राइट। अब कैलकुलेशन अगर हम करें सर, अगर आपने, मैं बोलता हूं सौ लोगों को भी बुला लिया होगा, ढाई सौ की टिकट भी लगती होगी, तो कितना पैसा बना? आपने एक साल में टारगेट लेके चलिए कि हम सौ लोगों को हम मीटिंग दिखाएंगे, अपनी गाड़ी पे ले जाके, अपने मोटरसाइकिल पे ले जाके। अगर ढाई सौ की भी टिकट लगती है, सौ लोगों को कितने लगी सर? पच्चीस हजार। बताइए कितनी की बड़ी बात है, पच्चीस हजार लगी आपकी टिकट, साल में आपने टारगेट ले लिया। और जो हमारे ट्रेनिंग प्रोग्राम होते हैं, जैसे सूर्य शर्मा जी के ट्रेनिंग प्रोग्राम होते हैं, मैं बोलता हूं उसकी हजार रुपए कम से कम टिकट होनी चाहिए, अच्छे होटल में मीटिंग होनी चाहिए, आपको फील आना चाहिए। अगर आप चार मीटिंग, तीन मीटिंग भी देखते हैं, तीन मीटिंग सूर्य शर्मा जी की तीन हजार वो हो गया, पच्चीस हजार हो गया ढाई सौ रुपए की टिकट के हिसाब से कितना हो गया सर? अट्ठाईस हजार। दो हजार रुपए का हमारा टूल किट होगी मैक्सिमम, कितना हो गया? तीस हजार। और एक हम करते हैं, चलो एबीसी एनुअल बिजनेस कॉन्फ्रेंस, दस हजार रुपए उसका खर्च लगा दो, कितना हो गया? चालीस हजार।
राइट। और आप दस हजार के कम से कम, मैंने बोला आपके पास प्रोडक्ट अवेलेबल होने चाहिए दस पंद्रह हजार के, उसको आप क्या करेंगे, रोटेशन, वो तो प्रोडक्ट है आपके, रोटेशन करेंगे फिर भी वो खर्च लगा देते हैं। कितना हो गया सर, पचास हजार। अगर आप एक साल में पचास हजार रुपए खर्च करते हैं तो ईमानदारी से मुझे बताइए कि पैसे आएंगे कितने एक साल में। अब जिन दोस्तों ने लिखा था जहां पे कि हमने फिफ्टी लोग बुलाए, इतने लगाए, अब वो अपनी इनकम भी लिख दें कि साल में आया कितना। अभी आप देख लेना, प्रैक्टिकल मैं तो दिखाऊंगा। दस लाख सुन लीजिए, पांच लाख, सैंतालीस लाख, दस लाख, ढाई लाख, दो लाख, नब्बे लाख, अठाठ लाख, पांच लाख, पंद्रह लाख, आठ लाख, इक्कीस लाख, तीन लाख, चालीस लाख, पांच लाख, बाईस लाख। अब क्या बताऊं आपको मैं, my dear friend, पचास हजार रुपए खर्च करके अगर ना दस लाख आता, मैं बोलता हूं पचास हजार खर्च करके अगर आपको दो लाख भी आता है, पच्चीस लाख, दस लाख, पांच लाख, नाइन लाख, पचास लाख, बासठ लाख, सुन लीजिए। लेकिन जहां पे जब हम नेटवर्क इंडस्ट्री में एंटर होते हैं तो हम देखते रहते हैं हमारी अपलाइन सपोर्ट करेगी, हमारी टिकट वो लेगी। जब तक आपकी टिकट आपकी अपलाइन लेगी तब तक पैसा उसको आएगा। जब आप अपने बंदों की टिकट खुद लेना स्टार्ट कर देंगे उस दिन से आपकी कामयाबी शुरू हो जाएगी, राइट। तो आज के जो हमारे टॉपिक थे, सेल्फ डिपेंड, मैंने आपको बताया कि सेल्फ डिपेंड बनिए और सेल्फ डिपेंड बनने का जो रिजल्ट आपको दस साल बाद, पंद्रह साल बाद मिलेगा, आपका नाम एक ब्रांड होगा। और दूसरा, हजार करेंगे एक हजार टारगेट लेके चलिए। और तीसरा बताया कि पच्चीस सौ सीसी के ऊपर आपको रिट्रीट कंप्लीट करना है दो मंथ, उसके लिए आपके पास मिलेंगे आपको इस बार। कौन सी डेट से लेके कौन सी डेट तक आप चेक कर सकते हैं, राइट। नेक्स्ट अट्ठाईस सितंबर तक का शायद रिट्रीट हमारा क्लोज होगा। और अगला मैंने आपको बताया कि मेगा शो, उसकी तैयारी करें। जो टिकट लगती है, जितने दोस्तों को बुलाएंगे, टिकट लगाइए ज्यादा से ज्यादा, अपनी जेब से खर्च करिए। जब खर्च करेंगे तभी कुछ आएगा, अगर खर्च नहीं करेंगे तो कुछ आने वाला भी नहीं है। आज तक कोई भी इंसान पैसा बचा के अमीर नहीं बना, पैसा खर्च करके अमीर बना है। और हमें सिखाया यही जाता है कि पैसे को बचाइए, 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 बचाइए। बचा के अमीर नहीं बना जा सकता, पैसे को इन्वेस्ट करके कहीं ना कहीं खर्च करके अमीर बना जा सकता है। खर्च कहाँ पे करते हैं डिपेंड ये आपके ऊपर होता है। हम मोबाइल लगा लेते हैं ना, मोबाइल जैसे आईफोन आपने ले लिया, सैमसंग का ले लिया, तो आप बीस तीस हजार रुपए तुरंत खर्च कर देते हैं, लेकिन क्या कोई बिजनेस होता है उससे? वहां पे कंजूसी कर लीजिए, लेकिन टिकट लगाने में कंजूसी मत करिए। और इन्हीं बातों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं और लास्ट में थैंक्स करना चाहूंगा राजकुमार अरोड़ा जी का, रविंद्र अरोड़ा जी का, जिन्होंने बहुत अच्छे तरीके से ये जूम मीटिंग को संभाला हुआ है, और आपका सबका कि इतना टाइम आपने ध्यान से सुना। Thank you, thank you very much. Rocking Renatus.